Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए आज से नामांकन होने जा रहा है। 25 अक्टूबर तक नामांकन दाखिल किए जा सकेंगे। ऑनलाइन पर्चा दाखिल करने की भी सुविधा उपलब्ध है। पहले चरण में तिरालीस सीटों पर इलेक्शन हो रहा है। बता दें कि नामांकन प्रक्रिया खत्म होने के बाद 28 अक्टूबर को नॉमिनेशन की स्क्रूटनी की जाएगी। वहीं 30 अक्टूबर को प्रत्याशियों के नॉमिनेशन वापस लेने का अंतिम दिन तय किया गया है। नॉमिनेशन की प्रक्रिया सुबह 11 बजे से 3 बजे तक रहेगी। जनरल प्रत्याशी के जनरल प्रत्याशियों को दस हजार और एससी एसटी को पांच हजार सिक्योरिटी जमा करना होगा। नैयर इसी पर और ज्यादा जानकारी लिए रांची से हमारे साथ जुड़ गए हैं। नैयर, Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए आज से नामांकन की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है, क्या कुछ खास तैयारियां व्यवस्थाएं की गई हैं?
ये देखिए, रांची के डीसी ऑफिस में आज से नामांकन जो प्रक्रिया है उसका प्रक्रिया जो पूरी तरह से शुरुआत की जा चुकी है। हम अपने सहयोगी से दिखाने की कोशिश करेंगे जो तैयारियां जो हैं, आप देख सकते हैं ये डीसी ऑफिस है, यहाँ पंडाल लगा दिया गया है। कोई भी प्रत्याशी अगर यहाँ नामांकन करने आए और ज़्यादा अगर भीड़ हो जाए तो उसके बैठने के लिए जो व्यवस्था की गई है, टेंट लगाया गया है। और साथ ही साथ आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि डीसी ऑफिस के बाहर जो साफ सफाई का जो कार्य है वो पूरी तरह से किया जा रहा है। लाउड स्पीकर लगाया जा रहा है, बैरिकेटिंग की गई है और डीसी ऑफिस के बाहर जो मेन गेट है वहां एक बड़ा बैरिकेटिंग की गई है कि कोई भी जो अनावश्यक लोग है वो यहाँ प्रवेश ना करे और जो ए, सरकारी कर्मचारी है वो डीसी ऑफिस आएंगे और जो नामांकन करने के लिए जो प्रत्याशी जो लोग है वो यहाँ आएंगे। तो सुबह से हम देख सकते हैं कि डीसी ऑफिस का जो हलचल है वो काफ़ी तेज है। सभी लोग अपने कार्यों में व्यस्त है क्योंकि 11 बजे से आज जो कार्यक्रम जो है नामांकन का वो शुरू हो जाएगा। सबसे पहले डीसी ऑफिस में बैरिकेटिंग लगाई गई है। पार्किंग जो काफ़ी दिक्कत होती थी यहाँ पार्किंग के लिए, तो सबको एक दिशा निर्देश दी गई है कि पार्किंग की जो व्यवस्था वो नीचे की जाएगी और कोई भी प्रत्याशी का जो गाड़ी जो है वो अंदर नहीं आएगी, जिससे काफ़ी हो हल्ला हो जाता है डीसी ऑफिस में, वो ना हो। और साथ ही साथ बहुत ही अच्छी तैयारी की गई है डीसी के द्वारा। और कुछ देर के बाद अभी डीसी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं, उसी के बारे में कुछ दिशा निर्देश भी जारी करेंगे। हालांकि सुबह सुबह आज डीसी ऑफिस के बाहर एडीएम एंड लो ने आकर पूरी विधि व्यवस्था को देखी है। अब पूरी तरह से जो व्यवस्था है उसको मुकम्मल करने की कोशिश की जा रही है और साथ ही साथ जगह जगह टेंट और पंडाल भी बनाया गया है ताकि प्रत्याशियों को कोई दिक्कत का सामना न करना पड़े। तो हम कह सकते हैं कि जो आज की जो प्रक्रिया है नामांकन की, पूरी तरह से डीसी ऑफिस में तैयारी कर ली जा चुकी है।
बिल्कुल
जी
बिल्कुल नैयर, और 25 अक्टूबर तक नामांकन दाखिल कर की जा सकेगी। और खास बात यह है इस बार की ऑनलाइन पर्चा दाखिल करने की भी सुविधा दी गई है।
जी बिल्कुल, इस इलेक्शन में ऑनलाइन पर ऑनलाइन जो पर्चा है वो भी जमा किया जा सकता है, लेकिन लो प्रत्याशी जो है वो खुद आकर यहाँ नामांकन करने की जिद करते हैं क्योंकि उनके साथ काफ़ी समर्थक रहते हैं, इससे उन्हें हौसला भी मिलता है। इस कारण ऑनलाइन की जो प्रक्रिया है वो थोड़ी सी कम रहती है और जो प्रत्यक्ष रूप से जो आकर यहाँ नामांकन करते हैं उसकी संख्या ज़्यादा होती है क्योंकि समर्थकों के साथ आते हैं, उन्हें एक पहचान मिलती है, मीडिया से भी पहचान मिलती है और साथ ही साथ वो लोग में थोड़ा जो हौसला हो जाता है कि हम इस बार चुनाव लड़ रहे हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि 11 बजे से ये नामांकन शुरू है और आज जो पहला दिन है कितने लोग आज नामांकन दाखिल करते हैं, क्योंकि हालांकि रांची का इतिहास रहा है कि विधानसभा जब चुनाव जब शुरू यहाँ होती है तो लगभग अठारह से बीस प्रत्याशी यहाँ से खड़ा होते हैं, कोई निर्दलीय खड़ा होता है तो कोई छोटे जो, जो क्षेत्रीय जो पार्टियां जो ये Jharkhand में है वो खड़ी होती है।
जी।
अब देखना यह दिलचस्प होगा कि आज जो ग्यारह बजे से लेकर तीन बजे तक यह प्रक्रिया शुरू की जाएगी तो कितने प्रत्याशी आज पहला दिन नामांकन करवाते हैं।
हम्म बिल्कुल नैयर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। यहाँ रुकेंगे ब्रेक के लिए।